तो गाइस मैं हूं ankit और आप देख रहे हैं wrestling fans network. शुरू करते हैं सबसे पहले Usos के एक मैसिव रिकॉर्ड के बारे में बात करते हुए। भाई ग्रेटेस्ट टैग टीम बन चुकी है Usos करंटली, 600 दिन से ऊपर हो चुके हैं स्मैकडाउन टैग टीम चैंपियनशिप जीते हुए एंड नंबर वन पे है इनकी ये टाइटल रेन। तो ये बहुत मैसिव रिकॉर्ड है, मजाक नहीं है भाई, सीरियसली इतने टाइम से ये टाइटल्स है W W tag team championships and आज Usos ने वो रिकॉर्ड कायम किया है जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू के अंदर अभी तक इस टाइम तक कोई भी टीम नहीं कर पाई है। Greatest tag team of all time पूरे रेसलिंग इंडस्ट्री के अंदर बन चुकी है Usos. 600 दिन से ऊपर हो चुके हैं स्मैकडाउन की टैग टीम चैंपियनशिप को कैरी करते हुए और ये जो अनडिस्प्यूटेड टाइटल है उसको भी शायद कैरी करते करते अभी तीन सौ पैंसठ दिन कुछ इतने हो ही जाएंगे I guess, क्योंकि रेसलमेनिया बैकलैश में टाइटल जीता था इन लोगों ने या फिर किसी स्मैकडाउन में जीता था I guess. तो ये भी काफ़ी जल्दी एक साल पूरा होने वाला है एंड 600 दिन स्मैकडाउन के टैग टीम चैंपियनशिप के साथ Usos ने बिता दिए। इसके बारे में आपके थॉट्स क्या आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं। मेरी तरफ से कॉन्ग्रेचुलेसन है Usos को, आप लोग भी कमेंट करके बता देना अपने थॉट्स। बाकी आगे बढ़ते हैं गाइस, brock lesnar की बात करते हैं। आने वाले मंडे नाइट Raw के एपिसोड के लिए brock lesnar को एडवर्टाइज कर दिया गया है। रेसलमेनिया को अब ज़्यादा टाइम बच नहीं चुका, आज ग्यारह मार्च है, अगर गिन के लो तो बीस इक्कीस दिन बाकी हैं। एंड अब brock lesnar आने वाले मंडे नाइट Raw के अंदर अपीयर होंगे एंड यहाँ पे आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो कि finally Brock Lesnar and Omos, जो कि आपको आज तक सिर्फ यूट्यूब के थंबनेल्स पे देखने को मिला था, वो फाइनली डब्ल्यू डब्ल्यू टेलीविजन पे देखने को मिले। ये दोनों आमने सामने आते हुए आपको देखने को मिल सकते हैं। ओमस तो होंगे ही होंगे, brock lesnar को एडवर्टाइज किया गया है। सो let's see किस तरीके से लोग हाइप करते हैं इस मैच को। I hope कि ओमस अपनी तरफ से भी कुछ एफर्ट्स डालें, अपने लेवल से थोड़ा ऊपर जाके एफर्ट्स डालें ताकि रेसलमेनिया के लिए हाइप थोड़ी बढ़े। मतलब ये मैच अगर अब कंफर्म हो ही गया है तो इसी को हाइप करो कुछ ना कुछ करके। तो brock lesnar आने वाले मंडे नाइट Raw के एपिसोड के लिए कर दिए गए डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से एडवर्टाइज एंड अनाउंस। आगे बात करते हैं bobby lashley की। तो bobby lashley की तरफ से एक स्टेटमेंट निकल के सामने आई है brock lesnar को लेके एंड bobby lashley ने कहा है कि वो brock lesnar के साथ टीम के तौर पे काम करना चाहते हैं। जी हाँ, अभी इनके तीन मैचेस हुए हैं, इतनी लंबी फ्यूड गई है एंड अब bobby lashley brock lesnar के साथ टैग टीम के तौर पे काम करना चाहते हैं। कहते हैं Bobby Lashley I know it's impossible, लेकिन brock lesnar से मैं टीम करके रेसल करना चाहता हूँ एंड अगर हम दोनों एक टीम बन जाएंगे तो then कोई भी कोई भी डब्ल्यू डब्ल्यू या फिर रेसलिंग इंडस्ट्री का कोई भी सुपरस्टार हमसे ऊपर नहीं जा पाएगा, ये कहा है bobby lashley ने। यानी कि brock lesnar बिल्कुल मतलब brock lesnar के साथ बिल्कुल रेडी है bobby lashley टैग टीम के तौर पर काम करने के लिए। अब ये टीम देखो काफ़ी फैसिनेटिंग लगती है सुन के, bobby lashley brock lesnar एक साथ देखने को मिल जाए तो। इसके ऊपर आपके क्या थॉट्स आप लोग कमेंट करके बताना। लेकिन ये इम्पॉसिबल है, brock lesnar कभी ऐसा काम नहीं करेंगे टैग टीम के तौर पे। काफ़ी मुश्किल है कि लेसनर टैग टीम के तौर पे काम करें। नॉर्मली कभी आपने देखा होगा करते हुए, मुझे नहीं मालूम, न्यू एरा में तो बिल्कुल नहीं देखा मैंने, पहले शायद किया हो नहीं किया हो, लेकिन अभी तो बिल्कुल नहीं करते हैं लेसनर। bobby lashley की डिमांड डिमांड ही रह जाएगी एंड ऐसा नहीं होगा। आगे बात करते हैं आने वाले स्मैकडाउन के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू ने काफ़ी मेजर मैच अनाउंस किया है। कल मैंने आपको एक अपडेट बताई थी कि रेसलमेनिया के अंदर होने वाला है Gunther versus Sheamus versus Drew McIntyre इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप का massive banger triple threat match and इसके बिल्ड डब्ल्यू डब्ल्यू ने स्टार्ट कर दिए। आज हमने क्या देखा कि सेमस एंड ड्रू मैकेंटायर दोनों एक साथ अलग अलग सुपरस्टार्स को पिन करते हैं, दोनों का डबल पिन होता है, इसलिए आने वाले स्मैकडाउन के लिए डब्ल्यू डब्ल्यू ने कंफर्म किया है मैकेंटायर और सेमस का मैच, ये दोनों आपस में भिड़ेंगे एंड इस मैच के अंदर जो जीतेगा वो रेसलमेनिया में जाएगा, ऐसा डब्ल्यू डब्ल्यू एडवर्टाइज कर रही है। लेकिन यहाँ पे भी कुछ तिगड़मबाजी होगी एंड ऐसे कर करके कर करके कर करके डब्ल्यू डब्ल्यू रेसलमेनिया के लिए ट्रिपल थ्रेट मैच सेट करेगी, Sheamus versus Gunther versus Drew McIntyre. यानी कि सेमस एंड मैकेंटायर का मैच भले ही होने वाला आने वाले स्मैकडाउन में, लेकिन ये दोनों सुपरस्टार्स दोनों के दोनों क्वालिफाई करेंगे रेसलमेनिया के लिए। अब देखते हैं वो कैसे करते हैं। आगे बात करते हैं भाई roman reigns के बारे में। तो आज फैंस काफ़ी गुस्सा दिखे डब्ल्यू डब्ल्यू के ऊपर roman reigns की वजह से। वो क्यों, वो मैं आपको बताता हूँ। डब्ल्यू डब्ल्यू ने फॉल्स एडवर्टाइजमेंट दी भाई roman reigns की, पूरा एडवर्टाइज कर रखा था roman reigns ने कि जे roman reigns को कि जे उसो सामने आएंगे roman reigns के क्या होगा वो आपको देखने को मिलेगा आज स्मैकडाउन में। लेकिन रोमन का आर भी नहीं था भाई आज स्मैकडाउन के अंदर एंड फैंस इसको लेके बहुत गुस्सा हैं, काफ़ी नेगेटिव रिएक्शन है डब्ल्यू डब्ल्यू के सोशल मीडिया पोस्ट के ऊपर। इसके लेके इसको लेके आपके क्या कमेंट्स आप लोग कमेंट करके बताना। ऑनेस्टली बोलूँ तो भाई मैंने भी आपको बताया था कल स्मैकडाउन प्रीव्यू में कि रोमन आएंगे, डब्ल्यू डब्ल्यू ने अनाउंस किया है, तो रोमन को आना चाहिए था। एंड रेसलमेनिया सीजन में आप ऐसी फॉल्स एडवर्टाइजमेंट करके गलती नहीं कर सकते हो। अभी हर एपिसोड में सारे सुपरस्टार्स को आना चाहिए, रोमन को, cody rhodes को हर एपिसोड में आना चाहिए। स्मैकडाउन में एटलीस्ट मैं बात कर रहा हूँ, Raw में तो छोड़ो, स्मैकडाउन में तो आना ही चाहिए, लेकिन यहाँ पे वो नहीं होते हुए दिख रहा है, जो कि डब्ल्यू डब्ल्यू की तरफ से एक बहुत मैसिव फॉल्ट है, जो कि शायद इन लोगों को अभी समझ नहीं आ रही है। बाद में अगर फैंस का रिएक्शन नहीं आएगा मैच के ऊपर तो समझ में आएगी। रोमन को यहाँ पे अपीयर होना चाहिए था एनी how, लेकिन नहीं हुए, तो ये काफ़ी अनफॉर्चुनेट चीज़ है जिस पे फैंस काफ़ी गुस्सा दिख रहे हैं। आगे बात करते हैं Cody Rhodes versus Solo Sikoa के बारे में। इनका मैच गाइस कंफर्म हो चुका है, ये मेन रोस्टर पे नहीं होगा, ये होगा एक लाइव इवेंट में जो कि एमएसजी का लाइव इवेंट है, तो यहाँ पे ये वाला मैच होगा। बाकी काफ़ी मैसिव मैच है, ये होना चाहिए था टेलीविजन पे, लेकिन अभी नहीं, अभी ये होगा एमएसजी के लाइव इवेंट में। आगे बात करते हैं अपनी फाइनल स्टोरी के बारे में जो कि अपनी जुड़ी हुई है डब्ल्यू डब्ल्यू के न्यू स्टेजेस को लेके। काफ़ी टाइम से मैं आपको अपडेट बता रहा हूँ कि शायद शायद मे बी डब्ल्यू डब्ल्यू नए स्टेज ला सकती है एंड अभी फिर से इसको लेके एक अपडेट आई है एंड अपडेट का कहना है कि डब्ल्यू डब्ल्यू इस चीज़ को डिस्कस कर रही है कब से, दिसंबर से ही, दिसंबर से डिस्कशन से, लेकिन अभी तक कोई भी नया स्टेज नहीं आया है, स्टिल ये डिस्कशन चालू है, मे बी डब्ल्यू डब्ल्यू ला सकती है न्यू स्टेज। तो देखो भाई कब होता है, मुझे लगता है ड्राफ्ट के बाद ही होगा अगर कुछ होता है तो, क्योंकि ड्राफ्ट अभी तक हुआ ही नहीं है तो नया स्टेज आने का टाइम ही नहीं मिला, सो मे बी ड्राफ्ट के बाद ही कुछ होगा तो होगा। बाकी फिलहाल गाइस इस वीडियो के लिए यही अपडेट्स है एंड I hopes आपको वीडियो पसंद आई हो। पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें चैनल को। मिलते हैं अपने नेक्स्ट ऑफर काफ़ी इंटरेस्टिंग वीडियो में।